नमस्कार दोस्तों, आज का जो वीडियो है बहुत ही इंपोर्टेंट है और बहुत सारे लोग कॉमेंट किये थे कि ATM, BTM का जो है जॉब प्रोफाइल के बारे में थोड़ा आप डिसकसन कीजिए तो उन लोग के डिमांड पे खास करके या वीडियो में लाया हूँ और ATM, BTM का जोब प्रोफाइल पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ तो वीडियो को सुरू से लेके लास्ट तक देखिएगा तब आपको सारी चीज A to Z समझ में आ जाएगी इसमें जो होता है आपको हर साल इसका रिनुवल होता है जोब और हर साल जो है इसका इंक्रिमेंट आपको 10% देखने को मिलता है जैसे 23,200 है तो उसके बाद आपको लगभग लगभग 2000 के आसपास इंक्रिमेंट हर साल देखने को मिलेगा 10% आपका जितना भी basic पे रहेगा उसका 10% आपको increment इसमें लगता है तो ये चीज़ तो काफी अच्छा है क्योंकि other government जो आपको 3% increment होता है इसमें आपको 10% increment देखने को मिलता है उसके बाद बात कर लेते हैं कि ATM का क्या काम होता है तो आत्मा योजना के अंतरगत क्रिसी विभाग में जितनी सारी योजनाएं आती है जैसे कि किसान चोपाल लगाना होता है फार मिस्कुल का होता है उसके बाद जितने भी आत्मा से चलती है योजनाएं जैसे कि आपको ग्राम चोपाल लगता है तो वो सारी चीज जो है आत्मा योजना के अंतरगत आती है तो उसके लिए आपका काफी अच्छा खासा जो है उसमें पैसा देता है जैसे कि ग्राम चोपाल लगता है उसमें 10 से 12,000 रुपया आपको दिया जाता है तो उसमें 2400,500,2000 खर्चा खड़के आदमी अच्छा खासा बचा लेता है तो ये चीज तो है कि इसमें side income भी आपका हो जाएगा इसके लिए आपका ये चीज अच्छा है उसके बाद इसमें और क्या काम होता है कि अगर आपका आत्मा योजना का अगर काम नहीं रहता है तो आपको क्रिसी विभाग के द्वारा जो भी काम दिया जाता है जैसे कि आपको PM किसान सम्मान निदी हो गया KCC के बारे में Farmers को बताना रहता हुव हो गया तो ये सारा काम क्रिसी विभाग जब आपका काम नहीं रहेगा तो क्रिसी विभाग आपको काम देती है अपना उसके बाद BTM का ये Block Level में होता है जो भी ATM होते हैं उन सारे को coordinate करना और इनका ATM का जो होता है कि आपको न्याई पंचायत वहाँ पे आपको बिहार में जो है आपका पंचायत होता है एक पंचायत या दो पंचायत या तीन पंचायत जो भी होगा वहाँ पे जैसे कि जितने भी स्टाप होते हैं उस ही साब से दिया जाता है अगर प्रचूर मातरा में स्टाफ है तो आपको एक ही पंचाय़ दिया जाएगा और उसी का सारा देख रेख आपको करना होगा उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो है आपका सबसे बड़ी बात होती है कि आपको छुट्टी कितनी मिलती है तो आपको government की तरफ से कोई भी जो है अगर आप नोकरी करते हैं तो आपको Sunday को ही छुट्टी मिलती है परन्तु अगर आप ATM या BTM है तो इसमें आपको सब्ताह में या 15 दिन में एक से दो दिन आपको ड्यूटी करना पड़ता है तो वो लोग मतलब कोई भी अगर other job का preparation करना चाहे तो उनके लिए सबसे best job आपका ये है क्योंकि कहीं भी आप देख लिजे कोई भी ATM से आप बात करके देख लिजे तो वो 15 दिन में या सब्ताह दिन में एक से दो दिन ड्यूटी जाते हैं और उसी में सारा काम निप्टा के अपना वापस चले आते हैं और रूम पे बैठ के अपना आपको तैयारी करना है इसमें कोई ज़्यादा बिशेस काम आपको नहीं होती है इसलिए उन लोग के लिए सबसे बेस्ट है जो लोग अधर जैसे की बैंक का प्रिप्रेशन करना चाहते हैं आगे जो है आपका बी यो का फोर्म आने वाला है एडी का फोर्म आने वाला है तो उसका अगर तैयारी करना चाहते हैं तो उनके लिए यह बहुत अच्छा है तो आप ये सारा चीज समझ गए कि इसका सैलली कितना होता है इसमें काम क्या होता है आपको जैसे कि खरीप में ग्राम चोपाल लगाना पड़ता है रभी में ग्राम चोपाल लगाना पड़ता है तो ये आपको थोरा सा खरीप और रभी में जिस समय बीज का सीजन होता है उस समय आपको थोरा सा महनत एक दू दिन करना होगा उसके बाद इसमें कोई महनत नहीं इससे अच्छा जौब आपका कोई भी नहीं है और बिहार में जो ये है कभी भी आत्मा योजना आपका बंद होने वाली नहीं है इसलिए वो लोग निश्चिन्त रहेंगे जो लोग ये चीज के ब्रहमा होंगे कि उनका एक साल के लिए उसमें अनुबंद पे आपको लिया जाता है हर साल जो इसका रिनुवल होता है और इसको आपका कभी भी ये आत्मा आपका खतम नहीं हो सकती है और सबसे अच्छा जो है या बिहार में ही आत्मायोजना चल रही है इसलिए आदमी निश्चिंत रहें और अपने जौब को करें जो भी लोग जो भी लोग अभी तक आवेदन नहीं किये हैं वो लोग अपना आवेदन कर लेंगे इसका जो है लास्ट डेट आपका 30 अपरिल तक रखा गया है थैंक्यो अगर आप लोग को कोई भी दिक्कत हो तो आप कॉमेंट सेक्षन में मेसेज कर सकते हैं धन्यवाद